अभी हम लोग इसको यह जो हमारा मक्का होता है जिसको जोंदरा बूलते हैं बस्तर में उसकी फसल में यह mostly खाने के लिए आता है मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि इसका जो रंग है आप देखिए यह जो मक्का है मक्के से काफी मिलता जूलता है और यह generally मेज को खाने के लि कोई इसको पकड़ा है इसके ऊपर आप जब देखेंगे तो आप यह देखेंगे की इसका देखिए इतना मिलता जूलता है जोंद्रा के साथ और यहां पर ध्यान से देखेंगे तो अच्छा पीछे तरफ पलट के दिखाऊ मोकर अइसा नीचे करूँ और नीचे करूँ तो आप यह देखेंगे कि यह पीछे इसका मल दवार बोला जाए और इस तरीके की संरचना होती है यह ल जागा में वह पकड़ने का है और यह बहुत शांदार क्रीचर है और मैंने इसे कांगेरवेली नेशनल पार्क में भी इसको देखा है और जनरली इसको टाइगर बेट्स शायद कहते है मुझे कंफर्म नहीं क्योंकि मैं अपुशूब ज्यानी नहीं हूँ तो इस तरह के क और जनरली यह मेरे फॉर्म में आता है बहुत बहुत सुंदर प्रजाती है अगर ध्यान से देखेंगे तो इस फिलाल तो यह इतना छोटा है कि कुछ चीज के बारे में मैं ज्यादा आप लोग को बतानी पा रहा हूँ इसका देखा जाएगा तो इसके दांट काफी शार्प होते हैं मैं आपको दिखाने कोशिश कर रहा हूँ कि इतने शार्प दांट होते हैं इसके इसके आखें भी दिखती नहीं है शायद वो रेडिश रेडिश जो दिख रही है वही दांट है अगर आप इसका इस स्पान देखेंगे आप देखेंगे यह है तो बहुत चल दी और यह वापस पकड़ो ने ने जाना जाना वह बैठी की पकड़ो आपकड़ो पकड़ पकड़ो आपकड़ आपकड़ेँ